Prabhat Dhanbad public school main branch आपके लिए ये कहानी P N Panicker national reading mission movement के एक हिस्से के रूप में लाया है, जो पूरे देश में 300 मिलियन अंडर प्रिविलेज पॉपुलेशन के बीच रीडिंग एंड डिजिटल रीडिंग के संदेश के रूप में 2022 तक पहुंच सके। तो आज की ये कहानी मैं श्रेया श्रगवी, कक्षा आठवीं की छात्रा, आपके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ। एक पौराणिक कथा के अनुसार महर्षि बनने से पूर्व वाल्मीकि रत्नाकर के नाम से जाने जाते थे तथा परिवार के पालन पोषण हेतु वे लोगों को लूटा करते थे। एक बार उन्हें निर्जन वन में नारद मुनि मिले तो रत्नाकर ने उन्हें लूटने का प्रयास किया। जब नारद जी ने रत्नाकर से पूछा कि तुम यह निम्न कार्य किस लिए करते हो, इस पर रत्नाकर ने जवाब दिया कि अपने परिवार को पालने के लिए। इस पर नारद जी ने प्रश्न किया कि जिस परिवार के लिए तुम इतने अपराध करते हो, क्या वह तुम्हारे पापों का भागीदार बनने को तैयार होंगे? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए रत्नाकर नारद मुनि को पेड़ से बांधकर अपने घर गया। घर जाकर उसने अपने सभी घर वालों से प्रश्न किया कि वह राहगीरों व दूसरे लोगों को लूटकर सभी घर वालों का पालन पोषण करता है। कल को मेरे इस पाप कर्म के लिए मुझे दंड मिलेगा, तो क्या वे मेरे इस पाप कर्म में भागीदार बनेंगे? रत्नाकर यह जानकर स्तब्ध रह गया कि परिवार का कोई भी सदस्य उसके पापों में भागीदार बनने को तैयार नहीं है। लौटकर उसने नारद मुनि के चरण पकड़ लिए। तब नारद जी ने कहा कि हे रत्नाकर, यदि तुम्हारे परिवार वाले तुम्हारे इस पाप कर्म में भागीदार नहीं बनना चाहते तो फिर क्यों उनके लिए यह पाप करते हो? इस तरह नारद जी ने उसे सत्य के ज्ञान से परिचित करवाया और राम राम के जप का उपदेश भी दिया, परंतु रत्नाकर राम नाम का उच्चारण नहीं कर पाया और मरा मरा जपने लगा और मरा जपते जपते यही राम राम हो गया। निरंतर जप एवं संकल्प से वे ऋषि वाल्मीकि बन गए। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प इंसान को रंग से राजा और अज्ञानी को महान ज्ञानी बना सकता है। Dhanbad Public School आपसे यह अपील करता है कि आप भी ऐसी एक कहानी पढ़ें, उसे रिकॉर्ड करें और अपने दस सगे संबंधियों एवं मित्रों को भेजें। चलिए इस पढ़ो और बढ़ो मैसेज को फैलाएं। अगले संडे हम फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए read at home, grow at home. धन्यवाद।